तो भोला आगे हम देख पाऊं की ना पाऊं तो मालूम नहीं है फैमिली में कोई मतलब पैसा कमाने माला कोई नहीं है हेलो फ्रेंड्स इंडियान आइडल 14 के लेटेस्ट एपिसोड में मेहमा नाम की एक कंटेस्ट एनाई जिसनी एक शानदार परफॉर्मेंस दी इस परफॉर्मेंस को सुनकर सभी जजिस काफी जादा इंप्रेस होती है और श्रेया जी मेहमा को अपने पापा को स्टेज पर बुलाने के लिए कहती है जब उसके पापा स्टेज पर आते हैं तो काफी ज़ादा इमोशनल हो जाते हैं और जज्जस को अपनी दुख भ्री दास्ता सुनाते हैं वो कहते हैं कि जल्द ही उनकी आखों की रोशनी जाने वाली है और वो बहुत ही मजबूरी में हैं उनके घर में कोई भी कमाने वाला नहीं है वो अकेले ही कमाने वाले थे और अब उनकी भी आखों की रोशनी जाने वाली है मैं चाहता हूँ कि मेरी बेटी को मैं अपनी आखों से सक्सेस्फुल होते हुए देख सकूँ क्योंकि बाद में मेरी आखों की रोशनी नहीं रहेगी मैं इसको अच्छी तरह से सिंगिंग सिखाऊंगा और कोई भी कमी नहीं आने दूँगा ये सब सुनकर सबी जजिस काफी ज़ादा इमोशनल हो जाते हैं और श्रेया जी अपने आपको ये सब सुनकर रोने से नहीं रोप पाती हैं इसके बाद कुमार शानुजी स्टेज पर जाते हैं और महिमा के पापा को गोल्डन टिकेट देते हैं तो फ्रेंड्स आपका इंडियन आइडल 14 में फेवरिट कंटेस्टिन कौन सा है प्लीज कमेंट करके ज़रूर बताएं इंडियन आइडल 14 की और लेटेस्ट निउस जानने के लिए हमारी चानल को सब्सकाइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए थैंक्यू बाइबाइ